Passport एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसको आप अपनी आईडी प्रूफ या फिर एड्रेस प्रूफ या फिर बर्थ प्रूफ के तौर पे यूज कर सकते हैं। इसके अलावा भी passport को आप बहुत जगह पे यूज कर सकते हैं। सो जितना जल्दी हो सके आपको passport को बना लेना चाहिए। Passport को किसी भी अदर कंट्री में जाने के लिए आपको बनवाना अनिवार्य होता है। सो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि passport को हम किस प्रकार से बनाते हैं। अगर आपके पास यहाँ पे लैपटॉप है या फिर अपना मोबाइल फोन है तो आप यहाँ पे passport को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। अगर आप यहाँ पे अपने मोबाइल से यूज कर रहे हैं तो आप यहाँ पे प्ले स्टोर से passport सेवा की ऑफिशियल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। बस यहाँ पे जो स्टेप्स रहेंगे वो बिल्कुल सेम ही रहेंगे, चाहे आप यहाँ पे क्रोम से ओपन करें या फिर एप्लीकेशन से या फिर मोबाइल के क्रोम से। सो हम यहाँ पे सर्च करेंगे passport. जैसे ही आपने passport सर्च किया तो इसके बाद आपके पास यहाँ पे कुछ इस तरीके से passport सेवा की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी, जैसे कि www.passportindia.gov.in। सो आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पे चार ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि new user registration, existing user login या फिर चेक अपॉइंटमेंट अवेलेबिलिटी और इसके अलावा ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस। सो, अगर आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं तो उस कंडीशन में आपको न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसके लिए आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, जैसे कि passport ऑफिस या फिर सीपीबी दिल्ली। सो आपको यहाँ पे passport ऑफिस को चूज करना है। देन इसके बाद यहाँ पे आप अपना passport ऑफिस चूज करेंगे। जो भी आपकी नियर बाई passport ऑफिस है उसको आपको यहाँ पे चूज कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे फर्स्ट में आपको अपना first name plus middle name डाल देना है और इसके नीचे यहाँ पे सरनेम यानी कि लास्ट नेम डालेंगे और इसके नीचे आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। इसके नीचे मेल आईडी डालेंगे और इसके नीचे आपके पास एक ऑप्शन आ रहा है do you want to use login ID to be same as email ID. So यहाँ पे यस के ऊपर क्लिक करना है और इससे पहले आपको यहाँ पे अपनी मेल आईडी को डाल देना है। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे, अब यहाँ पे आपकी मेल आईडी आ जाएगी। इसके नीचे आपको अपना पासवर्ड डाल लेना है। देन इसके नीचे कंफर्म करेंगे पासवर्ड और इसके नीचे यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन चूज करना होगा, जैसे कि बर्थ सिटी, फेवरेट कलर या फिर फेवरेट क्रिकेटर। सो इनमें से एक ऑप्शन चूज करेंगे, उसका आंसर यहाँ पे आपको खुद से डालना होता है। सो, उसका आंसर आपको उस टाइम पे हेल्प करेगा जब आप यहाँ पे पासवर्ड भूल जाएंगे तो उस टाइम पे रिकवरी करने के लिए आसान रहेगा। सो, इसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा कोड जैसे दिख रहा है वैसे ही डाल देना है। देन इसके बाद रजिस्टर के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे रजिस्टर के ऊपर क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि लॉगिन आईडी और पासवर्ड बनके तैयार हो जाएगा। सो, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, इसके लिए हम होम पे जाएंगे। होम के ऊपर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपके पास आ जाएगा एग्जिस्टिंग यूजर्स करके।
सो आपको एग्जिस्टिंग यूजर लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। देन इसके बाद यहाँ पे आपको अपनी लॉगिन आईडी डालेंगे, यानी कि ईमेल आईडी जो कि हमने अभी अभी क्रिएट की हुई है। सो इसके बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। देन यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है और इसके नीचे आपको यहाँ पे जैसे कि कैप्चा कोड दिखाया गया है सेम टू सेम डाल देना है। इसके बाद लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आपने लॉगिन के ऊपर क्लिक किया तो आपके पास यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा अप्लाई फॉर फ्रेश passport या फिर री इशू द passport. सो आपको फ्रेश passport के लिए अप्लाई करना है। सो इसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। Then click here to fill the application form के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, जैसे कि स्टेट और डिस्ट्रिक्ट। सो आपको यहाँ पे स्टेट और डिस्ट्रिक्ट को चूज कर लेना है। यहाँ पे आपको स्टेट चूज कर लेना है, जहाँ भी आप रहते हैं उस स्टेट को यहाँ पे चूज करेंगे। इसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट को चूज कर लेना है और इसके बाद यहाँ पे नीचे आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। सो आपको यहाँ पे इसको चूज करना है। देन इसके बाद सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे और इसके बाद आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। सो आपको यहाँ पे फ्रेश passport के ऊपर क्लिक करना है। देन इसके बाद टाइप्स ऑफ एप्लीकेशन, यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, नॉर्मल और तत्काल। अगर आप तत्काल में बनाना चाहते हैं यानी कि जल्दी बनाना है तो उस कंडीशन में तत्काल यूज करेंगे, अदरवाइज नॉर्मल के ऊपर ही सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद बुक टाइप, अगर आप बहुत ज्यादा ट्रेवल करते हैं तो उस कंडीशन में 60 पेजेस की बुक लेनी है, अदरवाइज 36 पेजेस की बुक भी इनफ रहेगी। सो, इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको अपना नेम डाल लेना है, इसके नीचे आपको अपना सरनेम डालना है, देन जेंडर को चूज करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको इन क्वेश्चंस के जवाब देने हैं, जैसे कि have you ever been known by other name. So यहाँ पे अगर आपका कोई अदर नेम है तो उस कंडीशन में यस करेंगे, अदरवाइज नो के ऊपर ही क्लिक करेंगे। इसके बाद have you ever change your name, अगर आपका कभी नेम चेंज हुआ है तो उस कंडीशन में यस करेंगे, अदरवाइज नो के ऊपर ही सेलेक्ट कर लेना है। और इसके नीचे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ को चूज कर लेना है या फिर आप यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ टाइप भी कर सकते हैं। देन इसके बाद यहाँ पे is your place of birth out of India. So अगर यहाँ पे ऐसा है तो येस के ऊपर क्लिक करेंगे, अदरवाइज नो के ऊपर ही क्लिक करना है। देन इसके बाद प्लेस ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे डाल देना होगा। देन इसके बाद यहाँ पे आपको स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी को चूज करना होगा, जैसे कि मैं अपना यहाँ पे स्टेट चूज कर लेता हूँ। देन इसके बाद डिस्ट्रिक्ट को चूज करेंगे, जैसे कि यहाँ पे मेरे केस में मेरा डिस्ट्रिक्ट रहेगा चंपावत। सो आपको अपने केस में अपने अकॉर्डिंग ही चूज करना है। देन यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शन आते हैं, विंडो, डाइवोर्स्ड या फिर सिंगल या फिर सेपरेटेड या फिर मैरिड। सो आपको यहाँ पे अपनी एप्लीकेबिलिटी के हिसाब से चूज कर लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पे सिंगल ऑप्शन को ही चूज करूंगा। देन इसके बाद स्क्रोल डाउन करेंगे। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है citizenship of India by birth या फिर बाय रजिस्ट्रेशन या फिर बाय डिसेंट। सो आपका अगर यहाँ पे बर्थ हुआ है तो आपको उस कंडीशन में बर्थ के अकॉर्डिंग ही चूज करना है, या फिर आप किसी दूसरी कंट्री से आए हुए हैं तो उस कंडीशन में आपको रजिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग या फिर थर्ड ऑप्शन को भी चूज कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आ रहा है जैसे कि citizenship of India is by बर्थ या फिर रजिस्ट्रेशन या फिर डिसेंट, आपको अपने अकॉर्डिंग चूज करना है। मैं यहाँ पे अपने बर्थ के अकॉर्डिंग चूज करूंगा क्योंकि मेरा बर्थ यहाँ पे ही हुआ है। इसके बाद पैन नंबर यहाँ पे डाल देना है। अगर आपके पास आपका पैन नंबर अवेलेबल है तो उस कंडीशन में आपको अपना पैन यहाँ पे एंटर कर लेना चाहिए। इसके बाद आपको यहाँ पे एम्प्लॉय का टाइप चूज कर लेना है, जैसे कि गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट या फिर home maker, not employed, other या फिर पीएसयू, जो भी आपके लिए यहाँ पे सुटेबल है उस कंडीशन में चूज कर लेंगे। और अगर इसके बाद आपके यहाँ पे वाइफ या फिर आपके पेरेंट्स किसी गवर्नमेंट सर्विस में हैं तो आपको यहाँ पे यस करना है, अदरवाइज नो के ऊपर ही क्लिक करेंगे। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आपको यहाँ पे अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को चूज कर लेना है। अगर आप यहाँ पे ग्रेजुएट या फिर उससे अबव हैं तो उस कंडीशन में फर्स्ट ऑप्शन को चूज करेंगे। इसके अलावा सेवंथ पास और लेस हैं तो उस कंडीशन में आपको इसको चूज करना है। अगर आपने टेंथ या फिर ट्वेल्थ या फिर उससे अबव किया है तो उस कंडीशन में आपको टेंथ पास वाला ऑप्शन चूज कर लेना है। यहाँ पे इसके बाद फोर्थ ऑप्शन आता है बिटवीन एट एंड नाइन्थ। अगर आपने एट्थ स्टैंडर्ड पास किया और उस कंडीशन में आपको यहाँ पे लास्ट वाले ऑप्शन को चूज कर लेना है। मैं यहाँ पे टेंथ पास वाले ऑप्शन को चूज करूंगा क्योंकि मैंने यहाँ पे टेंथ पास और ट्वेल्थ को पास किया हुआ है और इसके अलावा यहाँ पे डिप्लोमा भी किया है। सो इस कंडीशन में हम यहाँ पे टेंथ पास ऑप्शन को ही चूज करेंगे। इसके बाद एक और ऑप्शन आता है is applicant eligible for non ECR category. अगर आपने टेंथ पास किया है तो उस कंडीशन में यस के ऊपर क्लिक करेंगे। अगर आप सेवंथ या फिर सेवंथ से बिलो की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को मीट करते हैं तो उस कंडीशन में आपको नो के ऊपर क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पे एक और ऑप्शन आता है विजिबल डिस्कसिंग मार्क्स। अगर आपके चेहरे में या फिर कोई हैंड्स में या माउथ में या फिर किसी भी प्रकार की कोई मार्क अवेलेबल है तो उनको यहाँ पे आपको मेंशन कर लेना चाहिए। सो यहाँ पे मैं कुछ मेंशंस कर लेता हूँ। इसके बाद आधार नंबर अगर आपके पास अवेलेबल है तो आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल देना है। आज के टाइम पे आधार कार्ड सभी के पास अवेलेबल होता है, सो उस कंडीशन में आपको अपना आधार कार्ड यहाँ पे डाल देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करना होगा। सो इसके लिए यस के ऊपर क्लिक करेंगे। देन इसके बाद सेव माय डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोबारा से यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। सो, इसके बाद यहाँ पे आपके पास फैमिली मेंबर्स का नाम डालने के लिए आ जाता है। सो, यहाँ पे आपको अपने फादर्स नेम या फिर लीगल गार्जियन नेम्स यहाँ पे डाल देने हैं, जैसे कि फर्स्ट नेम यहाँ पे डाल देना होगा। इसके नीचे आपको सरनेम डाल देना है। देन यहाँ पे मदर्स नेम को एंटर करना होगा। देन इसके बाद सेव माय डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे अपना प्रेजेंट रेजिडेंशियल एड्रेस डाल लेना है। जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस है उसको यहाँ पे डाल देंगे। सो यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है is your present address out of India. So यहाँ पे नो रहेगा मेरे केस में, आपको अपने अकॉर्डिंग ही डालना है।
विलेज या फिर टाउन या फिर सिटी यहाँ पे आपको अपने अकॉर्डिंग ही डाल लेनी है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना near by police station choose कर लेना है। देन इसके बाद यहाँ पे पिन कोड डाल लेंगे। सो पिन कोड और इसके अलावा मोबाइल नंबर, टेलीफोन नंबर जो भी आपके पास अवेलेबल है उन सभी को डालना होगा। इसके अलावा जिसके ऊपर यहाँ पे रेड मार्क आ रहा है उसको आपको मैंडेटरी डालना ही डालना है। सो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हम सारी डिटेल्स को फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे और इसके बाद एक और ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है, is your permanent address same as present address. मेरे केस में ये सेम नहीं है, सो यहाँ पे नो के ऊपर क्लिक करूंगा और अपना यहाँ पे एड्रेस मैं फिलअप करूंगा। सो आपको अपने अकॉर्डिंग ही सेलेक्ट करके यहाँ पे डिटेल्स को फिलअप कर लेना है। देन इसके बाद सेव माई डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे और मेल आईडी पे एक एसएमएस आएगा। सो उसके थ्रू यहाँ पे वेरिफिकेशन होगा। सो इसके लिए आपको यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करने के लिए ओके के ऊपर क्लिक करना होगा। कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो गई है। देन नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे नेम एंड एड्रेस डाल देना है। इसके अलावा मोबाइल नंबर, इसके अलावा टेलीफोन नंबर और मेल आईडी, ये यहाँ पे आपको इमरजेंसी कांटेक्ट के तौर पे डालने होंगे। जैसे कि अपने फैमिली मेंबर का यहाँ पे आप एड्रेस वगैरह डाल सकते हैं। सो इस कंडीशन में मैं अपने यहाँ पे किसी भी फैमिली मेंबर का यहाँ पे मेल आईडी और एड्रेस डाल दूंगा। इसके बाद यहाँ पे सेव माई डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है। देन नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आएगा आइडेंटिटी या फिर certificate oblique passport details. So यहाँ पे आपके पास सबसे पहला ऑप्शन आ रहा है हैव यू एवर हैड या फिर hold any identity certificate. So यहाँ पे आपको नो के ऊपर क्लिक कर देना है। देन इसके बाद डिटेल ऑफ प्रीवियस या फिर current diplomatic official passport. So यहाँ पे आपको डिटेल्स नॉट अवेलेबल के ऊपर क्लिक करना होगा। देन इसके बाद यहाँ पे have you ever applied for passport but not issued, अगर आपने पहले अप्लाई किया है, अगर आपको इशू नहीं हुआ तो उस कंडीशन में आपको येस करना है, अदरवाइज यहाँ पे नो के ऊपर क्लिक करेंगे। देन सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे अदर डिटेल्स आ रही हैं, जैसे कि provide the following details if there is any criminal proceeding pending against the applicant. So आपको सारे ऑप्शन पे नो कर देना है, लेकिन इससे पहले आपके पास ये टर्म्स एंड कंडीशंस फुलफिल होनी चाहिए। अगर यहाँ पे कोई भी केस आपके पास पेंडिंग है तो उस केस में आपको येस के ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद ही आपको सेव माई डिटेल्स के ऊपर क्लिक करके नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। अब आपके पास यहाँ पे कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिल जा रहा है आपका passport किस तरीके का रहेगा या फिर कैसा दिखेगा, उसका यहाँ पे एक डेमो दिया गया है। सो कुछ इस तरीके से आपका passport दिखेगा। यहाँ पे आप अपना एड्रेस वगैरह चेक कर सकते हैं, क्या आपने अपना एड्रेस सही डाला है या फिर इसके अलावा कुछ मॉडिफिकेशन अगर आपको करने हैं तो यहाँ पे अभी आपके पास एक चांस है जिसके थ्रू आप यहाँ पे मॉडिफाई कर सकते हैं। देन इसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन आ रही है, सो आपको यहाँ पे डिक्लेयर करना होगा। इसके लिए आपको प्रूफ ऑफ बर्थ यानी कि इसमें से एक डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करना है। इसके अलावा यहाँ पे proof of present address select करना होगा। सो ये दोनों आपके पास होनी चाहिए। अगर आप किसी दूसरे एड्रेस में रहते हैं तो आपके पास उसके लिए वैलिड डॉक्यूमेंट होता है रेंट एग्रीमेंट। सो उस कंडीशन में आपको रेंट एग्रीमेंट को लगाना होता है। अदरवाइज अगर आप अपने परमानेंट एड्रेस में रहते हैं तो उस कंडीशन में आपको अपना आधार कार्ड या फिर राशन कार्ड या फिर बिजली का बिल, कोई भी चीज एप्लीकेबल होती है सो उसको यहाँ पे वैलिड डॉक्यूमेंट के तौर पर लगा सकते हैं इनमें से। लेकिन आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के लिए आपके पास यहाँ पे बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स देखने के लिए मिल जाएंगे। सो बर्थ के प्रूफ के तौर पे आपके पास इतने सारे ऑप्शंस यहाँ पे देखने के लिए मिल रहे हैं। यहाँ पे आपके पास नंबर ऑफ ऑप्शंस बहुत ज्यादा हैं, इनमें से आपको किसी भी एक ऑप्शन को चूज कर लेना है और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेना है। सो, अगर आपके पास यहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट अवेलेबल है तो आपको यहाँ पे birth certificate issued by the registrar के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आप अपना बर्थ सर्टिफिकेट एक्सेस कर सकते हैं डिजी लॉकर के थ्रू। सो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन रहेगा डिजी लॉकर और इसके बाद यहाँ पे प्रूफ ऑफ रेसिडेंशियल एड्रेस के लिए आप यहाँ पे अपना आधार कार्ड या फिर आर्म लाइसेंस या फिर bank, post office, birth certificate issued under the RBD act, इनमें से कोई सा भी ऑप्शन चूज कर सकते हैं। जितने भी ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल हैं उनमें से किसी भी एक ऑप्शन को चूज कर लेना है। सो मैं यहाँ पे अपने केस में आधार कार्ड यूज करूंगा। सो, आपको यहाँ पे अपना बर्थ सर्टिफिकेट अपलोड करने के लिए डिजी लॉकर से एक्सेस देना होगा। इस कंडीशन में आपको यहाँ पे डिजी लॉकर को लॉगिन कर लेना है। इसके लिए हम यहाँ पे आधार कार्ड अपना डाल लेते हैं, आधार कार्ड के थ्रू लॉगिन कर लेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे फेच फ्रॉम डिजी लॉकर के ऊपर क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पे अपडेट होने लग जाएगा और इसके बाद यहाँ पे ओटीपी आएगा और ओटीपी आने के बाद आपको वहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट और आधार कार्ड को टिक कर देना है। देन इसके बाद आपके यहाँ पे डाटा सक्सेसफुली अपडेट हो जाएंगे। देन यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन आ रहा है, सो आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल कर लेना है, यहाँ पे आपको प्लेस डाल देना है। देन इसके बाद टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करना है और सेव माय डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे सारी डिटेल्स सेव हो चुकी हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट फॉर्म के ऊपर क्लिक करना होता है। इसके अलावा यहाँ पे आप प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म के ऊपर क्लिक करके आप चेक भी कर सकते हैं, जैसे कि कुछ इस प्रकार से। सो, आपकी यहाँ पे कंप्लीट एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाएगी। सो, आपको यहाँ पे सारी डिटेल्स को चेक कर लेना है। देन इसके बाद सबमिट फॉर्म के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके पास एप्लीकेशन फीस को पेमेंट करने का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। सो, आपको यहाँ पे पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के कार्ड से आप यहाँ पे पे कर सकते हैं, इसमें ऑप्शन और नहीं रहेंगे। सो एसबीआई का डेबिट कार्ड आपके पास होना चाहिए या इसके अलावा क्रेडिट कार्ड या फिर इंटरनेट बैंकिंग आईडी या यूपीआई आईडी।
सो नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आपका गिवन नेम आ जाएगा, सरनेम, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। सो नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से। अब यहाँ पे आपको अपॉइंटमेंट लोकेशन को चूज करना होगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बहुत सारी लोकेशंस आपके पास देखने के लिए मिल जाएंगी, इनमें से आपको लोकेशन को चूज कर लेना है। यहाँ पे आपको अपनी सुटेबिलिटी के हिसाब से लोकेशन को चूज करना है जो कि आपने पहले यहाँ पे रेफरेंस दिया होगा। जैसे कि मैंने पहले पीआरओ जयपुर चूज किया था तो सेम उसी को यहाँ पे चूज करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा कोड को डाल देना है। देन इसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके पास यहाँ पे नया पेज ओपन हो जाएगा जिसके ऊपर लिखा होगा पे एंड बुक अपॉइंटमेंट। यहाँ पे आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज की फी पेमेंट करनी होगी। इसके बाद आपको यहाँ पे अपॉइंटमेंट डेट को चूज कर लेना है। इसके लिए आपको यहाँ पे कैलेंडर के ऊपर क्लिक करना होगा। कैलेंडर में जहां भी आपके पास ग्रीन बटन है दैट मीन्स कि यहाँ पे आपके पास सीट्स अवेलेबल हैं। सो आपको यहाँ पे सीट की अवेलेबिलिटी के हिसाब से यहाँ पे डेट को चूज कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पे पे एंड बुक अपॉइंटमेंट के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे आपके पास पेमेंट के बहुत सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल रहे हैं। सो आपको इनमें से किसी भी ऑप्शन को चूज करके यहाँ पे फी पेमेंट कर लेनी है। कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पे पेमेंट को कंप्लीट करना है। पेमेंट को कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेंट होम के ऊपर क्लिक करना है। देन यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा view saved oblique submit application. So यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन आते हैं, क्लिक here या फिर पेमेंट या फिर रिसिप्ट। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद रिसिप्ट को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। अगर पेमेंट में कोई फेलियर आ गया है तो आपको यहाँ पे दोबारा से पेमेंट कर लेना चाहिए। देन उसके बाद ही आप यहाँ पे रिसिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपको अपनी अपॉइंटमेंट डेट के अकॉर्डिंग अपनी passport साइज की फोटो और आधार कार्ड के साथ में passport सेवा केंद्र में जाना है और अपना वेरिफिकेशन और फिंगरप्रिंट ऑथेंटिकेशन कर लेना है। उसके बाद आपके घर के एड्रेस पे आपका passport एक हफ्ते से लेकर दस दिन के बीच में डिलीवर हो जाएगा। अगर आपका भी पेमेंट फेल हो जाता है तो उस कंडीशन में आपको एप्लीकेंट होम के ऊपर आना है। देन इसके बाद view saved oblique submitted application के ऊपर क्लिक करना है। देन इसके बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे पेमेंट वाले ऑप्शन में जाएंगे, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। देन यहाँ पे पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट के ऊपर दोबारा से क्लिक करके यहाँ से आपको पेमेंट को कंप्लीट कर लेना है। इसके लिए यहाँ पे आपकी डिटेल्स आ जाएंगी। देन यहाँ पे आपको लोकेशन को चूज कर लेना है। अपॉइंटमेंट डेट को दोबारा से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद पे एंड बुक अपॉइंटमेंट के ऊपर दोबारा से क्लिक कर लेना है। देन ओके आई अंडरस्टूड के ऊपर क्लिक करेंगे। अब की बार हम यहाँ पे डेबिट कार्ड को यूज ना करके यहाँ पे यूपीआई सेलेक्ट करेंगे। यूपीआई के थ्रू यहाँ पे पेमेंट बहुत ही आसानी से हो जाती है। क्यूआर कोड को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट को कर सकते हैं। इसके बाद आपके पास दिखाया गया इस क्यूआर कोड को स्कैन करना है और पेमेंट को कंप्लीट कर लेना है। जैसे ही आप ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करेंगे तो आपका ट्रांजैक्शन का स्टेटस यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा। सो ओके के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आपकी ट्रांजैक्शन का स्टेटस सक्सेस हो चुका है। कुछ इस प्रकार से यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन सक्सेसफुली बुक हो गई है। आपकी डिटेल्स यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है। आपकी एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे रहेगा कुछ इस प्रकार से। यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट। सो इसके ऊपर ही क्लिक करना होगा। देन इसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे। इसके बाद प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपके पास एक नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएगा, carrying print out of application receipt is no longer required and SMS with your application detail is also accepted as proof of appointment during your visit to the passport Seva Kendra office. Click OK to continue printing oblique cancel to the above. So okay के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद प्रिंट एप्लीकेशन रिसीप्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके अलावा एक और ऑप्शन आता है सेव एज पीडीएफ। सो आपको सेव एज पीडीएफ के ऊपर क्लिक कर लेना है और यहाँ से सेव कर लेंगे। देन इसके बाद हम प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। सो सेव करेंगे। देन मैं यहाँ पे डेस्कटॉप के ऊपर चूज कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने इसको सेव कर लिया है। सो, आज की इस कंप्लीट वीडियो में हमने सीख लिया कि किस प्रकार से हम यहाँ पे passport को कैसे बनाते हैं और आने वाली वीडियोज में हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। और अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स में और अपने फैमिली मेंबर्स को शेयर जरूर करें।